हेलो स्टूडेंट, मैं एकता सिंह आप सभी का Gyan Chaitanya चैनल में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज के इस टॉपिक में हम प्राचीन भारत के इतिहास से संबंधित क्वेश्चन आंसरों को देखेंगे, साथ ही उसकी व्याख्या भी देखने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति से जुड़ा स्थल सुतका जेंडोर किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये दस्त दस्त जो है नदी वहाँ पर स्थित है। तो सुतका जेंडोर कराची से लगभग 300 मील दूर पश्चिम में और बलूचिस्तान यानी मकरान समुद्र तट से 56.32 किलोमीटर उत्तर में दस्त नदी के पूर्वी किनारे पर स्थित है। स्टाइन ने इसे 1927 में खोजा था। यहाँ पर परीक्षण गर्त खोदे। 1962 में जॉर्ज डेल्स ने इस स्थल का सर्वेक्षण किया। उन्हें यहाँ पर बंदरगाह, दुर्ग, निचले नगर की रूपरेखा मिली। डेल्स ने दुर्ग में सिंधु सभ्यता के तीन चरणों की पहचान की है, जिसके अनुसार मूलतः समुद्र जो है सुत सुतका जेंडोर के बहुत समूह समीप था और इस स्थल के एक बंदरगाह के रूप में सिंधु घाट सिंधु सभ्यता और बेबीलोन के मध्य होने वाले व्यापार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा संस्कृति में निम्न निम्न स्थलों में चावल कहाँ से मिला है? तो आंसर हमारा लोथल हो जाएगा। ये यूजीसी में आया हुआ क्वेश्चन है, तो वहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन थे, तो लोथल भी होगा, रंगपुर भी होगा, जहाँ पर हमें धान की उपज के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। यहाँ से प्राप्त मुद्रा की छापों के पीछे धान की भूसी पाई गई। परीक्षण से पता चलता है कि धान जो है निम्न कोटि का था। ये दोनों नगर गुजरात में स्थित है, यानी लोथल और रंगपुर कहाँ पर है? गुजरात में है। अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता के लोग लाजवर्त निम्नलिखित में से किस देश से प्राप्त करते थे? तो अफगानिस्तान से प्राप्त करते थे। हड़प्पा संस्कृति के लोग लाजवर्त बदख्शां यानी कि अफगानिस्तान के उत्तरी क्षेत्र से प्राप्त करते थे। इसका प्रयोग जो है अत्यल्प मात्रा में हुआ करता था। लाजवर्त से बने मोहनजोदड़ो के दो मन के और गोटी, हड़प्पा से तीन मन के और खाचित करने के लिए प्रयुक्त एक टुकड़ा, चहिंदड़ों से दो अधबने मन के और लोथल से दो मन के मिले हैं। लाजवर्त के मन के मेसोपोटामिया से पर्याप्त संख्या में मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से हड़प्पा संस्कृति के किस स्थल से कब्रिस्तान के प्रमाण नहीं मिले हैं? तो ये आंसर मोहनजोदड़ो की तरफ जाते हैं। मोहनजोदड़ो में बाकी सब चीज़ें हैं, परंतु यहाँ पर कब्रिस्तान के प्रमाण नहीं मिलते हैं, तो आंसर हमारा मोहनजोदड़ो हो जाएगा। व्याख्या में है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग अपने मृतकों की अंत्येष्टि की विभिन्न तरीकों से करते थे। हालांकि मोहनजोदड़ो से किसी भी प्रकार के जो कब्रिस्तान के साक्ष्य वो यहाँ पर नहीं मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से वैदिक देवता बोगजकोई अभिलेख से इंद्र मित्र नासत्य? तो यहाँ पर अग्नि नहीं होगा, ये गलत है। मित्र नासत्य यम नहीं होगा, नासत यहाँ पर भी यम नहीं होगा, तो इन इंद्र मित्र नासत्य और वरुण। तो हमारा डी ऑप्शन क्या है यहाँ पर सही हो जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही है। व्याख्या देखते हैं। आर्यों के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी जो है चौदहवीं सदी ईसा पूर्व के बोगजकोई के अभिलेखों से मिलती है। एक लेख में हिट्टाई हिट्टाइट राजा सुब्बी लूली उमा और मित्ती, यानी हित्ती कबीला और मित्ती कबीला, इन दोनों के बीच क्या है, युद्ध होता है और फिर एक संधि होती है जिसमें क्या है, वैदिक देवता इंद्र मित्र वरुण नासत्य का उल्लेख मिलता है। तो मित्र वरुण को द्वंद्व के रूप में लिखा गया है। दो देवताओं के नाम इस द्वंद्व के रूप में लिखने की परंपरा जो है वो वैदिक साहित्य में मिलती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ऋग्वेद में वशिष्ठ को किसके पुरोहित के रूप में प्रस्तुत किया गया? तो यहाँ पर वशिष्ठ हैं और एक यहाँ पर दो वशिष्ठ के बीच में क्या है, यहाँ पर युद्ध होता है जिसको दस राग युद्ध युद्ध कहते हैं। तो ये जो वशिष्ठ हैं ये पूर्वों के सॉरी यहाँ पर भरतों के हो जाते हैं। तो ऋग्वेद के एक स्थान पर दस राजाओं के युद्ध का उल्लेख हुआ है जो भरतों के राजा सुदास के साथ हुआ था। सुदास के पुरोहित जो है वशिष्ठ थे, उनके विरुद्ध दस राजाओं का एक संघ था। इसमें अनु, दुहु, यदु, पुरु, तुर्वस पांच जनों के अतिरिक्त पांच लघु जन जातियों अनिल, प्राक्थ, भलानस, शिव और विशासिनी के राजा सम्मिलित थे। ऋषि जो है विश्वामित्र, मतलब एक विश्वामित्र है और वशिष्ठ है। तो वशिष्ठ जो है भरत के थे, भरत जन के पुरोहित थे। और जो विश्वामित्र हैं, पहले विश्वामित्र थे लेकिन इनको हटा के फिर वशिष्ठ को कर देते, इसलिए युद्ध होते हैं। तो पूर्वों के कौन हो जाते हैं, विश्वामित्र हो जाते हैं। यह युद्ध पश्चिमोत्तर प्रदेश में में से हुए पूर्वकालीन जन और ब्रह्म ब्रह्मवत्र के उत्तरकालीन आर्यों के बीच जो है उत्तराधिकार के प्रश्न पर लड़ा गया था। इसमें भारत भरत जनों के स्वामी सुदास ने रावी नदी के तट पर एक भीषण युद्ध में दस राजाओं के संघ को पराजित कर दिया और ऋग्वेद कालीन भारत में सर्वोच्च क्या बन गए, सम्राट बन गए।
अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में से निम्नलिखित देवताओं में से किसके लिए ये है वर्णन है कि उसका रथ जो है बकरे खींचा करते थे, तो ये पूषण हो गया। पूषण को पशुओं के देवता के रूप में संबोधित करते हैं और ये सूर्य से संबंधित है। कौन? पूषण। और इन्हीं के रथ को कौन खींचा करते थे? बकरे खींचा करते थे। अगला है, वैदिक साहित्य में सभा और समिति को किसकी? तो प्रजापति की हो गई। डी ऑप्शन। उत्तर वैदिक युग में सभा और समिति के अधिकारों में भी पर्याप्त वृद्धि होती है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियाँ कहा है। इन दोनों संस्थाओं के स्वरूप के विषय में विवाद। लुडविग का विचार है कि सभा उच्च सदन थी तथा पुरोहित तथा कुलीन लोग भाग लिया करते थे। इसके विपरीत जो है समिति निम्न सदन थी जिसमें सामान्य जन के प्रतिनिधि बैठा करते थे। जिमर का मत है कि सभा ग्राम की संस्था थी तथा समिति संपूर्ण जन की केंद्रीय समिति होती थी। के पी जायसवाल का विचार है कि समिति राष्ट्रीय संस्था थी जबकि सभा उसकी स्थायी समिति होती थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी बात ऋग ऋग वैदिक स्त्रियों के संदर्भ में सही नहीं है? तो यहाँ पर है कि रजस, रजस्वला होने के पहले ही उनका विवाह हो जाता था। तो ऋग्वेद में स्त्रियों की इस तरह से कंडीशन नहीं थी, तो ये सही नहीं है। ऋग्वेद काल में स्त्रियों को सम्मानजनक स्थान प्राप्त था, उन्हें उपनयन शिक्षा अधिकार आदि का अधिकार प्राप्त था। वह पति के साथ यज्ञीय कार्यों में भाग लिया करती थी। बाल विवाह एवं विधवा विवाह नहीं होते थे। विवाह में कन्याएँ अपना मत दे सकती थी। पर्दा प्रथा का प्रचलन नहीं था। नियोग प्रथा प्रचलित थी। स्त्रियों के सामाजिक और धार्मिक अधिकार पुरुषों जैसे ही थे। दो दृष्टियों से ऋग्वैदिक समाज उन्हें अयोग्य समझा जा समझता था। उन्हें राजनीति में भाग लेने का अधिकार नहीं था। उन्हें संपत्ति संबंधी अधिकार नहीं था। सब दृष्टियों से वे पुरुषों के समान हुआ करती थी। अगला क्वेश्चन है, दो सूचियाँ दी गई हैं और उसका मिलान करना है। तो सरस्वती का हो जाएगा सतलज, ओ सॉरी घाघरा और हाखरा, तो ये फाइव नंबर हो जाएगा। पुरुषिणी पुरुषिणी शुतुद्री का हो जाएगा सतलज, विपाशा का व्यास, पुरुषिणी का रावी। तो इस हिसाब से जो है वो पाँच एक तीन दो, ये वाला जो कूट है पाँच एक तीन दो, यानी कि बी ऑप्शन यहाँ पर क्या है, सही है। आगे देखते हैं, आगे भी यही सारा अगला देखते हैं। अगला क्वेश्चन, जनक और याज्ञवल्क्य कथानक हमें कहाँ से मिलते हैं? तो बृहदारण्यक उपनिषद से मिलते हैं। विदेह राजा जनक और ऋषि याज्ञवल्क्य का कथानक हमें बृहदारण्यक उपनिषद में वर्णित है।
इस उपनिषद के तीसरे अध्याय में ऋषि याज्ञवल्क्य द्वारा जनक की सभा में सभी तत्वज्ञानी विद्वानों के होने का उल्लेख है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। ऐतरेय ब्राह्मण के अनुसार कहाँ के राजा सम्राट की उपाधि धारण करते थे? तो सम्राट जो है वो हो जाएगा यहाँ पर प्राच्य के, प्राच्य। ऐतरेय ब्राह्मण की अष्टम पंजिका में एक संदर्भ है जिसमें इस युग की विविध शासन पद, पद्धतियों का परिगणन किया गया है। इस संदर्भ के अनुसार प्राच्य यानी कि प्राच्य दिशा के राज्यों मगध, कलिंग, वांग, वडंग आदि के राजा है, उनका साम्राज्य के लिए अभिषेक होता है और वे सम्राट कहलाते हैं। दक्षिण दिशा में जो सत्वत यानी कि यादव राज्य है, वहाँ का राज्य जो है भोज्य था और उसके शासक भोज कहे जाते थे। प्रातीची दिशा यानी सौराष्ट्र, कच्छ और सौवर आदि का शासन प्रकार स्वराज्य है और वहाँ के शासक जो है सौराष्ट्र कहा करते थे। उत्तर दिशा में हिमालय के क्षेत्र वाले उत्तर कुरु, उत्तर मद्र आदि राज्यों में वैराज्य प्रणाली है और वहाँ के शासक को विराट कहा जाता था। मतलब उत्तर वाले को विराट और जो पूरब सॉरी पश्चिम वाला है उसको उसको सौराष्ट्र कहा जाता था और जो साउथ वाला है, दक्षिण वाला, उसको भोज कहा जाता था। तो हमारा जो क्वेश्चन था तो इसमें है कि कहाँ के सम्राट को आ, आ, मतलब यहाँ पर सम्राट की उपाधि कौन धारण करता था? तो प्राच्य वाले करते थे, प्राच्य वाले मतलब पूरब वाले, पूरब वाले जो है वो अपने आप को सम्राट धारण करते थे। मतलब भारत के मैप में अगर देखें तो पूरब वाला जो है वो प्राच्य है और जो पश्चिम वाला है वो भोज है और जो उत्तर वाला है तो उसमें उत्तर कुरु है तो वो दिल्ली वाला कुरु वाला क्षेत्र आ जाएगा और उसके आगे वाला उत्तर मध्य। तो इस तरह से था। आगे देखते हैं, निम्नलिखित ग्रंथों में से प्रमुख किसमें यज्ञ वेदियों के निर्माण का विवरण मिलता है? तो सुलभ सूत्र हो जाएगा, बिल्कुल सही। सुलभ सूत्र में सुलभ का अर्थ होता है नापने की डोरी। इसमें यज्ञ वेदों को नापने, उनको इस, उनको इन, उनके जो स्थान है, चयन आदि के निर्माण का वर्णन किया गया है। यह आर्यों के ज्यामितिक ज्ञान का परिचायक है। अंग का उल्लेख सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? तो अथर्ववेद में मिलता है।
मगध तथा अंग का उल्लेख ऋग्वेद में नहीं मिलता है। सर्वप्रथम इन दोनों राज्यों नगरों का उल्लेख जो है अथर्ववेद में मिलता है। मगध तथा आर्य जो है आर्य अंग आर्य संस्कृति से बाहर थे। इनके प्रति तिरस्कारपूर्ण भाव प्रकट किए गए हैं। यहाँ तक कि इच्छा व्यक्त की गई है कि पूरब दिशा में स्थिति अंग तथा मगध के लोग ज्वार द्वारा ग्रसित किए गए। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध ने किसकी इच्छा को ध्यान में रखकर स्त्रियों को संघ में प्रवेश की अनुमति दी थी? तो प्रजापति गौतमी, यानी कि उनकी जो मौसी थी, उनको उनकी इच्छा के अनुसार ही महिलाओं को संघ में प्रवेश किया था। तो वैशाली में प्रथम बार महिलाओं को भी संघ में प्रवेश करने की अनुमति प्रदान की गई तथा भिक्षुओं का एक संघ स्थापित किया गया। संघ में प्रवेश पाने वाली प्रथम महिला बुद्ध की सौतेली माँ प्रजापति गौतमी थी, जो राजा शुद्धोधन की मृत्यु के बाद कपिलवस्तु आकर चलकर वहां पहुंची थी। बताया जाता है कि बुद्ध पहले तो महिलाओं को संघ में विरोधी थे, लेकिन गौतमी बुद्ध सॉरी गौतमी प्रजापति गौतमी के कहने या अनु अनुनय विनय करने पर अपने प्रिय शिष्य आनंद के आग्रह करने पर उन्होंने अनुमति प्रदान कर दी। अगला क्वेश्चन है, द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ किया गया? तो आंसर क्या हो जाएगा? किसके राज्यकाल में कहा किया गया? तो काला शोक हो जाएगा। काला शोक द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन काला शोक शासनकाल में बुद्ध की मृत्यु के लगभग सौ वर्ष बाद वैशाली में किया गया। इस समय वैशाली के भिक्षुओं ने विनय संबंधी कुछ ऐसे नियम नियमों को अपना लिया था जिन्हें अवंती आदि पश्चिमी स्थानों के भिक्षु त्याज्य समझते थे। अतः पूर्वी तथा पश्चिमी भिक्षुओं के आपसी मतभेदों को दूर करने के लिए ही यह महासभा बुलाई गई। इसका आयोजन स्थविर यश ने किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित समकालीन राजाओं में गौतम बुद्ध की समान आयु का कौन था? तो बिंबिसार था। मगध के हर्यक वंश का संस्थापक बिंबिसार और महात्मा बुद्ध कौन थे? समकालीन थे। ये बुद्ध बौद्ध धर्म का संरक्षण भी थे। अवंती का शासक प्रद्योत और कौशल नरेश प्रसेनजीत भी महात्मा बुद्ध के समकालीन शासक थे, परंतु इनके कार्यकाल की जानकारी उपलब्ध नहीं है। तो यूजीसी नेट यहाँ से ऐसे पूछ सकता है कि इनका सारे का नाम दे दिया जाए, सभी का सभी का, और पूछा जाए कि निम्नलिखित में से कौन से शासक जो है बुद्ध, बौद्ध भगवान या बुद्ध, गौतम बुद्ध के समकालीन थे। तो हमें इन तीनों पर ही विशेष ध्यान रखना है। अगर एक पूछते हैं तो फिर बिंबिसार ही यहाँ पर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, जैन परंपरा के अनुसार बाईसवें तीर्थंकर नेमिनाथ किससे संबंधित हैं? तो नेमिनाथ कृष्ण से संबंधित है। नेमिनाथ कृष्ण से संबंधित है। जैन धर्म के बाईसवें तीर्थंकर नेमिनाथ जो हैं कृष्ण से संबंधित है, उन्हें कृष्ण का समकालीन बताया गया है।
अगला क्वेश्चन है, वृष्णि वंश के पाँच वीरों का लेख जो है निम्न में से किस अभिलेख में हुआ था? तो यहाँ पर मोरा मोरा जो है, मोरा अभिलेख यहाँ पर सही हो जाएगा। मथुरा के समीप जो है मोरा से प्राप्त प्रथम शती के एक लेख से पता चलता है कि तोषा नामक महिला के वासुदेव के साथ साथ चार व्यक्तियों संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध और साम्य की मूर्तियों को एक मंदिर में स्थापित करवाया और वायु पुराण में इन पाँचों को पंचमीर, पंचवीर कहा गया। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि पंचवीर किन किन को कहा गया? तो एक तो स्वयं कृष्ण है यहाँ पर, यानी कि वासुदेव, इसके अलावा संकर्षण, प्रद्युम्न, अनिरुद्ध और साम्य। आगे देखते हैं निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में अवतारवाद की चर्चा है? तो अवतारवाद की भगवत गीता में है। सबसे पहले भगवत गीता में अवतारवाद के सिद्धांत का निरूपण किया गया और बौद्धों द्वारा प्रतिपादित बोधिसत्वों के सिद्धांतों से उसे पुष्टि की गई। कुछ ग्रंथों में विष्णु के 39 अवतारों का वर्णन किया गया है, लेकिन आमतौर पर उनके दस अव, दस अवतार ही माने गए हैं। ये अवतार कौन कौन से हैं? तो मत्स्य हो गया, कूर्म हो गया, वराह हो गया, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध और कली। अगला क्वेश्चन है, पाशुपत संप्रदाय के प्रवर्तक लकुलिश कहाँ पैदा हुए थे? तो ये गुजरात में पैदा हुए थे। गुजरात यहाँ पर सही आंसर है। शैव धर्म के अंतर्गत पाशुपत्य संप्रदाय का विकास जो है विकास हुआ और पाशुपत्य का उल्लेख महाभारत में भी हुआ है। वायु पुराण एवं लिंग पुराण के विवरणों से हमें ये पता चलता है कि पाशुपत्य का उद्भव लकुलीन अथवा लकुलीश नामक ब्रह्मचारी द्वारा हुआ, जो शिव का अवतार था। जिस समय वासुदेव कृष्ण उत्तरी भारत में अपना धर्म प्रचार कर रहे थे, उस समय पश्चिमी भारत के कायावरोहण यानी कि गुजरात नामक स्थान पर लकुलीश का जन्म हुआ। वह शिव के अट्ठाईसवें और अंतिम अवतार थे। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य के समय सौराष्ट्र का राज्यपाल कौन था? तो सौराष्ट्र का राज्यपाल राज्यपाल जो है वैश्य पुष्यगुप्त था। सिंचाई की सुविधा के लिए चंद्रगुप्त मौर्य ने सौराष्ट्र, मतलब यहाँ पर बात हो रही है गुजरात वाले प्रांत की, तो यहाँ पर एक सुदर्शन नामक झील का निर्माण करवाया था। रुद्र दमन के जूनागढ़ अभिलेख से पता चलता है कि इस झील का निर्माण का कार्य उसके राज्यपाल पुष्यगुप्त वैश्य ने आरंभ करवाया था तथा अशोक के कार्य काल में उसके राज्यपाल कौन था? तुषाप ने इसे पूरा करवाया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ में मानसून की खोज किसने की थी? तो हिप्पालुस ने की थी। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 45 ईस्वी में लगभग हिप्पल, हिप्पलस नामक यूनानी यात्री ने हिंद महासागर से चलने वाली मानसून हवा का पता लगाया, जिससे मिस्र तथा भारत के बीच आने वाले जहाज़ों को एक वर्ष के स्थान पर केवल तीन मास लगने लगा। अगला क्वेश्चन है, नहपान के समय स्वर्ण एवं कर्षापण के विनिमय की दर क्या थी? तो एक अनुपात पैंतीस थी। नहपान के नासिक अभिलेख से प्रकट होता है कि स्वर्ण का कर्षापण का अनुपात एक अनुपात थर्टी फाइव था। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी भारत के अभिलेखों से प्राप्त रुद्रदमन नामक शब्द से क्या अभिप्राय है? तो रुद्रदमन जो है एक शक राजा था द्वारा चलाया गया सिक्का। तो ए ऑप्शन यहाँ पर सही होता है। अगला क्वेश्चन है, यूनानी रोमन व्यापारियों को यवन के रूप में कहाँ उल्लिखित किया गया है? तो आंसर कहाँ हो जाएगा? संगम साहित्य में इसका यवन, यूनानी रोमन व्यापारियों का यवन के रूप में उल्लेख किया गया है संगम साहित्य में। यूनानी रोमन व्यापारियों का यवन के रूप में संगम साहित्य में उल्लेख है। संगम साहित्य से ज्ञात होता है कि यवन व्यापारी अपने जहाज़ों में सोना भरकर मुशीरी बंदरगाह पर उतारते थे तथा उसके बदले काली मिर्च और समुद्री रत्न ले जाते थे। मुशीरी, पुहार तथा तोंडी में यवन व्यापारियों की बस्तियां थीं। संगम साहित्य में तमिल प्रदेश की व्यापारिक समृद्धि का जो चित्रण मिलता है उसकी पुष्टि जो है क्लासिकल विवरणों एवं उत्खनन से प्राप्त सामग्रियों से भी हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उत्खात उत्खात स्थलों में से कहाँ से दक्षिण भारत और रोमन जगत के व्यापारिक संबंधों का साक्ष्य मिलता है? तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर? अरिकामेडु। कोरोमंडल समुद्र तट पर पांडिचेरी से तीन किलोमीटर दक्षिण में स्थित अरिकामेडु भारत और रोमन व्यापार का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्थल था। 1945 में यहाँ पर खुदाई हो रही एक ऐसी विशाल सेना बस्ती का पता चलता है जो व्यापारिक केंद्र थी और इसी के समीप एक बंदरगाह भी था। ईसा पूर्व प्रथम शताब्दी से ईसा की दूसरी शताब्दी के प्रारंभ तक इसका उपयोग होता रहा। यहाँ से एक बड़ा माल गोदाम, दो छोटे-छोटे जलकुंड, रोमन दीप के टुकड़े, कांच के टुकड़े, रत्न, मनके तथा बर्तन प्राप्त किए गए। एक मनके पर रोमन सम्राट अगस्टस का चित्र है। अब यहाँ पर दो सूचियां गई हैं, इनका मिलान हमें करना है। तो तिरुकुलर, शिलपदिगारम, मणिमेखलो और तोलकपियम। तोलकपियम का हो जाएगा तीन से, शिलपदिगारम का हो जाएगा इंगालो आडिगल से, तो हमारा जो है और पहला जो है तिरुकुलर, तिरुवल्लुवर हो जाएगा। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है ए ऑप्शन। तिरुकुलर का हो जाएगा तिरुवल्लुवर, सिलपदिकारम का इंगालो आडिगल, मणिमेखले जो है शीतलो शतनार, तोल कपियम का हो जाएगा तोल कपियर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से पत्तन दक्षिण भारत के पूर्वी तट पर स्थित है? मतलब यहाँ पर पूर्वी तट वाले हमें बताने हैं, तो मुशीरी नहीं होगा। तीसरा जहाँ जहाँ पर है उसको हम काट देंगे, तो इस हिसाब से हमारा जो है पहला ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। मुशीरी जो है वो कहाँ पर है हमारा, वो पश्चिम में है। तो Periplus of the Erythraean Sea के अनुसार कमरा यानी कि कावेरी पत्तनम, पुहार तथा कोलाची यानी कोड़ के पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह है, जबकि तोंडी और मुशीरी कहाँ पर है, पश्चिम में। तो तोंडी और मुशीरी कहाँ पर है, पश्चिम में। आगे देखते हैं, द्रोण एक माप है, तो अनाज के लिए एक माप है। द्रोण अचा, अनाज नापने की इकाई थी। प्राचीन भारत के बाटों में प्रस्थ, आढ़र, द्रोण और खारी। तो ये यूजीसी में भी पूछा गया क्वेश्चन है। जो क्रमशः बढ़ते हुए क्रम में थे। प्रस्थ यानी कि आढ़क का एक चौथाई होता था, आढ़क द्रोण का एक चौथाई होता था और सोलह कुडवों के बराबर या भार के लगभग सात पौंड और दस औस होता था। खारी भी अनाज का माप जो द्रोण के बराबर था। अगला क्वेश्चन है, हेंग शाह ने जिस कनिष्क बिहार को देखा था वो कहाँ था? तो पेशावर को देख, पेशावर में था वो जो देखा था। प्रसिद्ध कुषाण शासक कनिष्क का एक महान निर्माता थे। उसके शासनकाल में अनेक स्तूपों तथा विहारों का निर्माण किया गया। अपनी राजधानी पुरुषपुर यानी कि पेशावर में 400 फीट ऊंचा विशाल स्तूप उसने बनवाया था, जिसकी वेदिका 150 फीट ऊंची थी। फाहियान तथा हेंगसांग दोनों ने इसका विवरण दिया। फाहियान के अनुसार उसने जितने भी स्तूप देखे उनमें से यह सर्वाधिक प्रभावशाली था। हेंगसांग के विवरण से पता चलता है कि यह स्तूप जो है पांच भूमियों में बना था तथा इसके शिखर पर 25 सुनहरे मंडप बनाए गए। पूर्वी मुख के सोपान के दक्षिण में महाचैत्य की छोटी-छोटी प्रतिकृतियां प्रतिकृतियां तथा भगवान बुद्ध की दो विशाल मूर्तियां थीं। दक्षिण तथा दक्षिण पश्चिम में मूर्तियां बनी थीं। इसके निकट एक संघाराम विहार बना था जो कनिष्क चैत्य कहा जाता था और संपूर्ण बौद्ध जगत में प्रसिद्ध था। इसका निर्माण यवन वास्तुकार अगलिस द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्रुवाधिकरण ध्रुवाधिकरणिक जो है का क्या अभिप्राय था? तो यहाँ पर जो है धान्य धान्य के में, धान्य में राजा के अंश का संग्रह करने वाला अधिकारी तो ध्रुवाधिकर्णिक कहा जाता था। गुप्त राजाओं में भूमि के विकास की ओर विशेष ध्यान दिया गया। भूमि कर जो है संग्रह करने के लिए ध्रुवाधिकरण तथा भूमि आलेखों को सुरक्षित करने के लिए महा महा, महाक्षपटलिक और कर्णिक नामक अधिकारी पदाधिकारी थे। न्यायाधिकरण नामक पदाधिकारी भूमि संबंधी विवादों को निपटारा करता था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित नाटकों में शूद्रक ने लिखा है तो मच्छिकटकम लिखा था। शूद्रक ने मच्छिकटकम नामक नाटक लिखा था जिसमें कुल दस अंक थे। इसमें चारुदत्त नामक एक निर्धन ब्राह्मण तथा बसंत सेना नामक एक वेश्या के प्रणय की कथा यहाँ पर लिख वर्णित है। तो एक यहाँ पर क्या है, डिस्कवरी ऑफ इंडिया में भी इसको क्या है, इस वाले पार्ट को दिखाया गया है, तो आप उसको वहाँ पर भी देख सकते हैं। मच्छिकटकम और चारुदत्त और ये सारी चीज़ें, बसंत सेना किस प्रकार से इनका जो प्रेम प्रसंग था, ये सब। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पूर्वी मध्यकालीन निम्नांकित सिक्कों में से कौन मूल्य में सबसे छोटा था? तो यहाँ पर द्रम जो है, नहीं, यहाँ पर विशोपक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, यूजीसी नेट ने ये क्वेश्चन पूछा। तो विशोपक जो है वो सबसे छोटा था। तो पूर्व मध्यकालीन साहित्य तथा लेखों में से सिक्कों के लिए विविध नाम जो है दीनार, द्रम, रूपक, कर्षापण, विशोपक, विषितिक, टिका आदि दिए गए हैं। विशोपक यानी विषयक जो है रूपक सिक्का का बीसवां भाग था जो संभवतः तांबे का हुआ करता था। अगला क्वेश्चन है, चारण साहित्य में निम्नलिखित राजवंशों में से किन की उत्पत्ति आबू पर्वत पर वशिष्ठ के यज्ञ कुंड से बतलाई गई है? तो चहमान हो गया, चालुक्य हो गए, परमार हो गए और प्रतिहार। तो चारों के चारों जो है चहमान, चालुक्य, चा चा, पा, प्रा, तो ये जो है सभी के सभी ये चंद्र राजपूतों की उत्पत्ति के अग्निकुंड सिद्धांत का उल्लेख जो है चंद्रवरदाई कृत पृथ्वीराज रासो में मिलता है। उनके अनुसार, उनकी कथा के अनुसार जब परशुराम ने क्षत्रियों का विनाश कर दिया तो शासकों के अभाव हो गया, मलेच्छों तथा राक्षसों से अत्याचार बढ़ गए, पृथ्वी क्या है त्रास हो गई। अतः पृथ्वी के त्रास को हरण करने के लिए वशिष्ठ ने आबू पर्वत पर एक यज्ञ किया जहाँ पर अग्निकुंड से चार राजपूत कुलों का उद्भव हुआ। तो परमार, पी पी, चाचा, ठीक है, तो पा प्रा चौ चा।
तो दो पा है और दो चा है, तो ऐसे हम इसको याद कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से विधवाओं के संपत्ति संबंधी अधिकारों की किसने उदार व्याख्या की है? तो यहाँ पर याज्ञवल्क्य हो जाएंगे, याज्ञवल्क्य ने उदार व्याख्या की है। स्मृतिकार याज्ञवल्क्य ने याज्ञवल्क्य स्मृति की रचना की और याज्ञवल्क्य स्मृति मनुस्मृति की अपेक्षा अधिक नियमित है। याज्ञवल्क्य ने विधवा स्त्रियों की संपत्ति में अधिकार स्पष्ट रूप से व्यक्त किए हैं। अगला क्वेश्चन है, चहमानों ने दिल्ली का यानी दिल्ली किससे छीनी थी? तो ये हो जाएंगे तोमरों से। चौहान वंशी राजाओं ने विग्रहराज चतुर्थ यानी सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। विग्रहराज की भारतीय प्रदेशों की विजय में उसकी दिल्ली विजय सबसे उल्लेखनीय थी। यहाँ तोर वंश का शासक था। विजोलिया लेख से यह विजय की सूचना मिलती है। दिल्ली के तोमर शासकों के विरुद्ध जो है चौहान शासकों का संघर्ष बहुत पहले से चला आ रहा है अभी, किंतु अभी तक उन्हें सफलता नहीं मिली। तोमर वंश की स्वाधीनता समाप्त कर उसे अपना सामंत बना लेना विग्रहराज की सबसे बड़ी सफलता थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राजाओं में से किसने मुंज सागर तांगड़ खुदवाया था? तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? वाघपति द्वितीय। वाघपति द्वितीय परमार वंशीय शासक वाघपति मुंज ने ईस्वी नौ सौ बानवे ईस्वी से लेकर नौ सौ अंठानवे ईस्वी तक राज्य किया। विजेता होने के साथ साथ वह एक उच्च कोटि के कवि और विद्या और कला का उदार संरक्षक था। पद्मगुप्त यानी धनंजय, धनिक, हलायुध, अंतिम गति जैसे विद्वान उसकी राज्यसभा को सुशोभित करते थे। वह महान निर्माता भी था। उसने अनेक मंदिरों तथा सरोवरों का निर्माण करवाया था। अपनी राजधानी में उसने मुंज सागर नामक तालाब बनवाया था तथा मुंजपुर नामक नए नगर की स्थापना करवाई थी। उज्जैन, धर्मपुरी, महेश्वर आदि में उसने कई मंदिरों का निर्माण भी करवाया था। अगला क्वेश्चन है, हिंदू शाही शासकों की राजधानी कहाँ थी? तो उद्भांडपुर, उद्भांडपुर थी, डी ऑप्शन। महमूद का प्रथम भारतीय आक्रमण पश्चिमोत्तर भारत के हिंदू शाही राजा जयपाल पर 1001 ईस्वी में हुआ था। पेशावर में दोनों के बीच घमासान युद्ध हुआ जिसमें राज्यपाल की पराजय हुई। उसने महमूद को भारी हर्जाने के रूप में रकम और 50 हाथी का देने का वचन दिया। महमूद उसकी राजधानी उद्भांडपुर लूटने के बाद अतुल संपत्ति लेकर गजनी वापस लौट गया। जयपाल इस पराभव को सहन नहीं कर सका तथा उसने आत्महत्या कर ली। अगला क्वेश्चन है, सुल्तान मुइजुद्दीन का भारत में प्रथम आक्रमण हुआ था।
तो मुल्तान में हुआ था। सुल्तान मुइजुद्दीन का पहला आक्रमण मुल्तान पर हुआ था। 1175 से लेकर 1205 ईस्वी के मध्य जो है मोहम्मद गौरी ने भारत पर कई आक्रमण किए। सबसे पहले उसने मुल्तान तथा सिंध पर आक्रमण किया। वहाँ के शासक शिया थे, अतः मोहम्मद गौरी उनके राज्य को जीतना अपना धर्म समझता था। ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में उसने मुल्तान, उच्च तथा दक्षिण सिंध को जीतकर उसने राज्य में मिला लिया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शासकों में से किसने अपने सिक्कों के पृष्ठ भाग पर कलिमा का संस्कृत में अनुवाद किया था? अव्यक्त मेकम मोहम्मद अवतार। तो आंसर हमारा क्या, कौन सा हो जाएगा? महमूद गजनवी। महमूद गजनवी सही आंसर है। महमूद गजनवी एक महान सम्राट था। मथुरा के मंदिरों से प्रभावित होकर वह वहाँ के कारीगरों को गजनवी ले ले जाया गया और उसने वहाँ शानदार मस्जिदें और इमारतें बनवाई। उसके पास चांदी के सिक्कों तथा संस्कृत में कलमा लिखा हुआ पाया था। अव्यक्त मेकम मोहम्मद अवतार नृपति मोहम्मद अयम टंको महमूद पूरे घटे हितो जिनायन। तो ये पूरा कलमा लिखा हुआ था वहाँ पर। आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन विशिष्टाद्वैत से संबंधित था? तो विशिष्टाद्वैत से संबंधित कौन था? रामानुज। रामानुज थे विशिष्टाद्वैत से संबंधित। विशिष्टाद्वैत से संबंधित रामानुज थे। भारतीय दार्शनिकों में शंकर के बाद रामानुज का नाम अत्यंत महत्वपूर्ण है। उन्होंने अपने विचार के माध्यम से द्वैतवाद का व्यक्तित्व भक्तिवाद के साथ सुंदर समन्वय स्थापित करने का प्रयास किया। उनका जन्म जो है दस सत्रह में दक्षिण में हुआ था। वे 120 वर्षों तक जीवित रहे। वे यमुनाचार्य के शिष्य थे। यमुनाचार्य उपनिषद में अंतर्निहित दार्शनिक विचारों की व्याख्या करने अपने ढंग से करते थे तथा बताते थे कि यद्यपि ईश्वर की एकमात्र पारमार्थिक सत्ता है, तथापि वह अचेतन प्राकृतिक तथा चेतन आत्मा से विशिष्ट तथा समन्वित, इस कारण इसका मत विशिष्टाद्वैत कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की आलोचना एवं वैदिक परंपरा के समर्थन करने के लिए विख्यात है। तो आंसर कुमारिल हो जाएगा। तो बौद्ध धर्म की आलोचना और वैदिक परंपरा के समर्थक जो हैं कुमारिल हैं। दक्षिण भारत के संत कुमारिल भट्ट ने बौद्ध धर्म की आलोचना एवं वैदिक परंपरा का समर्थन किया है। आगे देखते हैं कुमारिल, बहुत इंपॉर्टेंट नया क्वेश्चन है एकदम। कुमारिल जो मतलब बौद्ध धर्म की आलोचना करता है लेकिन जो वैदिक धर्म को भी सही ठहराता है कुमारिल है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन वैष्णव धर्म के सनक संप्रदाय से है? तो सनक जो है वो हो जाएगा निम्बार्क। निम्बार्क जो है सनक संप्रदाय से संबंधित है। निम्बिकाचार्य का जन्म जो है बारहवीं शताब्दी के लगभग तमिलनाडु प्रांत में बेराली जिला के स्थित निम्बापुर नामक स्थान के निकट हुआ था। निम्बिकाचार्य को सुदर्शन चक्र का अवतार माना जाता है तथा यह नियमानंद जो है निम्बिका निम्बादित्य आदि नामों से भी जाना जाता है। ये तेलंग ब्राह्मण थे तथा रामानुज के समकालीन थे। उन्होंने रामानुज की भांति शंकराचार्य के अद्वैतवादी दर्शन का खंडन किया। निम्बार्काचार्य का संप्रदाय सनक तथा सनकादिक संप्रदाय था। तो अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।